नमस्कार दोस्तों, V N K D study portal के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम सब इस वीडियो में भारतीय संविधान के अनुच्छेद से बीस महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़ेंगे जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए हम सब शुरू करते हैं। साथ ही दोस्तों, यदि आप लोग अभी चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को समय समय पर मिलता रहे। तो चलिए हम सब शुरू करते हैं। देखिए, आज का पहला प्रश्न दिया है, संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? परिसंघ कहा गया है कि महासंघ कहा गया है कि परिसंघ प्रबल एकात्मक आधार के साथ कहा गया है कि राज्यों का संघ कहा गया है। देखिए, संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को राज्यों का संघ कहा गया है, तो पहले का ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न हम सब देखते हैं। देखिए, दूसरा प्रश्न दिया है, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधान है? अनुच्छेद एक से पाँच में कि अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में कि अनुच्छेद बारह से पैंतीस में कि अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में। देखिए, दूसरे का ऑप्शन नंबर जो होगा वह बी सही होगा। भारतीय संविधान निर्माताओं ने भारतीय संविधान के दूसरे भाग में अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह तक नागरिकता संबंधी विभिन्न उपबंधों का प्रावधान किया। तो देखिए, दूसरे का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। तो देखिए, नागरिकता जो है वह अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह तक है। और देखिए, यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी दिया है, अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक मूल अधिकार को रखा गया है। और देखिए, अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को रखा गया है, इसे भी याद रखिएगा। अगला हम सब देखते हैं। देखिए, तीसरा प्रश्न दिया है, निम्न में से किन अनुच्छेदों द्वारा भारतीय संविधान नागरिकों को मूल अधिकार निश्चितता प्रदान करता है? अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक द्वारा कि अनुच्छेद बारह से तीस तक द्वारा कि अनुच्छेद पंद्रह से पैंतीस तक द्वारा कि अनुच्छेद चौदह से बत्तीस तक। देखिए, तीसरे का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा। बारह से पैंतीस तक अनुच्छेद द्वारा भारतीय संविधान नागरिकों को मूल अधिकार निश्चितता प्रदान करता है। तो तीसरे का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा, इसे आप सब याद रखिएगा।
अगला हम सब देखते हैं, देखिए चौथा प्रश्न दिया है, नौकरियों तथा शिक्षण संस्थाओं में समाज के कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार को संविधान का कौन सा अनुच्छेद अधिकार प्रदान करता है? अनुच्छेद चौदह की अनुच्छेद सोलह की अनुच्छेद सत्रह की अनुच्छेद तेईस। देखिए चौथे का ऑप्शन नंबर जो होगा बीस सही होगा। नौकरियों तथा शैक्षणिक संस्थाओं में समाज के कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार को संविधान का सोलहवां अनुच्छेद अधिकार प्रदान करता है। तो चौथे का ऑप्शन नंबर बी जो होगा सही होगा। देखिए अनुच्छेद सत्रह जो दिया है इसमें अस्पृश्यता का अंत है, इसे भी याद रखिएगा। अगला हम सब देखते हैं, देखिए प्रश्न नंबर पाँच दिया है, भारत के संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है तथा किसी भी रूप में इसके आचरण का निषेध करता है? देखिए इसे मैंने अभी अभी बताया, तो यहाँ पर देखिए अनुच्छेद सत्रह हो जाएगा, यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा। तो देखिए भारत के संविधान का जो अनुच्छेद सत्रह है वह अस्पृश्यता का उन्मूलन दर्शाता है, तो यहाँ पर पाँच का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला प्रश्न हम सब देखते हैं, देखिए प्रश्न नंबर छह दिया है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करता है? देखिए प्रश्न नंबर छह का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। भारतीय संविधान का संतावनवां अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यता निर्धारित करता है, तो छह का ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा। अगला हम सब देखते हैं, देखिए प्रश्न नंबर सात दिया है। दोस्तों यदि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। साथ ही डेली आप जीके, संविधान, हिंदी, विज्ञान पढ़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो अगला प्रश्न देखिए दिया है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी दी गई है? अनुच्छेद उन्नीस के अंतर्गत, कि अनुच्छेद बीस के अंतर्गत, कि अनुच्छेद इक्कीस के अंतर्गत, कि अनुच्छेद बाईस के अंतर्गत। देखिए जितना भी प्रश्न हम सब पढ़ रहे हैं यह सभी देखिए आपके आने वाली परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और साथ ही यह सभी पिछले साल की परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न हैं। तो सात का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद उन्नीस के अंतर्गत भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी दी गई है, तो सात का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा।
अगला प्रश्न हम सब देखते हैं, प्रश्न नंबर आठ दिया है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है? अनुच्छेद चौदह में कि अनुच्छेद पच्चीस में कि अनुच्छेद इक्कीस ए में कि अनुच्छेद उन्नीस एक में? देखिए आठ का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है, तो आठ का ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा। अगला हम सब देखते हैं, देखिए प्रश्न नंबर नौ दिया है, मौलिक अधिकार के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? अनुच्छेद सत्रह है कि अनुच्छेद उन्नीस है कि अनुच्छेद तेईस है कि अनुच्छेद चौबीस है? देखिए नौ का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। भारतीय संविधान के अंतर्गत अनुच्छेद बारह से इकतीस तक भारतीय नागरिकों के मूल अधिकारों का वर्णन है। और देखिए इसमें अनुच्छेद उन्नीस से बाईस तक स्वतंत्र अधिकार का वर्णन है। शोषण के विरुद्ध अधिकार का वर्णन अनुच्छेद तेईस चौबीस में है। अनुच्छेद तेईस में मानव के दुर्व्यापार और बालाश्रम के प्रतिषेध से संबंधित कानूनों एवं अनुच्छेद चौबीस में कारखानों आदि में बालकों के नियोजन उन्हें खतरे वाले कार्यों में लगने से रोकने से संबंधित है। तो देखिए नौ का ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा। तो अनुच्छेद चौदह जो है यह बच्चों के शोषण से संबंधित है, तो नौ का ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा। अगला हम सब देखते हैं, देखिए प्रश्न नंबर दस दिया है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की व्यवस्था है? अनुच्छेद बत्तीस में कि अनुच्छेद उनतीस में कि अनुच्छेद उन्नीस में कि अनुच्छेद चौदह में? देखिए दस का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद उनतीस में अल्पसंख्यक वर्गों के हितों के संरक्षण का उपबंध प्रावधानित है। तो देखिए दस का ऑप्शन नंबर बी जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न हम सब देखते हैं, प्रश्न नंबर ग्यारह देखिए दिया है, कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत भारत का सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है? देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अनुच्छेद चौहत्तर है कि अनुच्छेद इकसठ है कि अनुच्छेद चौवन है कि अनुच्छेद बत्तीस है? देखिए अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत भारत का सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है। और देखिए मूल संविधान में सात मौलिक अधिकार थे, परंतु वर्तमान में छह ही मौलिक अधिकार हैं। और देखिए संविधान के भाग तीन में सन्निहित अनुच्छेद बारह से पैंतीस मौलिक अधिकारों के संबंध में है, जिसे संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। तो ग्यारह का ऑप्शन नंबर डी जो होगा यहाँ पर सही होगा।
अगला हम सब देखते हैं, देखिए प्रश्न नंबर बारह है, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है? अनुच्छेद छत्तीस से छियालीस में, कि अनुच्छेद चौंतीस से अड़तालीस में, कि अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में, कि अनुच्छेद सैंतीस से बावन में। देखिए बारह का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक राज्य के नीति निर्देशक तत्व शामिल किए गए हैं, तो बारह का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। दोस्तों यदि आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिए। अगला प्रश्न हम सब देखते हैं, दिया है कि भारतीय संविधान के अंतर्गत कल्याणकारी राज्य की अवधारणा निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में वर्णित है? अनुच्छेद इकतीस में, कि अनुच्छेद उनतालीस में, कि अनुच्छेद उनचास में, कि अनुच्छेद इक्यावन में। देखिए तेरह का ऑप्शन नंबर बीस सही होगा। भारतीय संविधान के अंतर्गत कल्याणकारी राज्य की अवधारणा अनुच्छेद उनतालीस में वर्णित है, तो तेरह का ऑप्शन नंबर बी जो होगा सही होगा। अगला हम सब देखते हैं, देखिए प्रश्न नंबर चौदह दिया है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश देता है? अनुच्छेद इक्यावन है कि अनुच्छेद बत्तीस है कि अनुच्छेद सैंतीस है कि अनुच्छेद चालीस है? देखिए चौदह का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। संविधान का अनुच्छेद चालीस राज्य की सरकारों को ग्राम पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है। यह राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में शामिल है। तो चौदह का ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा, इसे याद रखिएगा। अगला हम सब देखते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह दिया है, बयालीसवें संशोधन द्वारा संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया है? अनुच्छेद इक्यावन में, कि अनुच्छेद इक्यावन ए में, कि अनुच्छेद उनतीस बी में, कि अनुच्छेद उनतालीस सी में। देखिए पंद्रह का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। मौलिक कर्तव्यों को बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में शामिल किया गया है। तो यहाँ पर देखिए पंद्रह का ऑप्शन नंबर बी सही होगा, तो इक्यावन ए को जोड़ा गया, तो यहाँ पर देखिए कि पंद्रह का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला हम सब देखते हैं, देखिए प्रश्न नंबर सोलह दिया है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है? अनुच्छेद पचास ए में, कि अनुच्छेद इक्यावन ए में, कि अनुच्छेद उनचास ए में, कि अनुच्छेद बावन ए में। देखिए सोलह का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। तो यहाँ पर देखिए अनुच्छेद इक्यावन ए में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है, तो सोलह का ऑप्शन नंबर बी होगा सही होगा।
अगला हम सब देखते हैं, देखिए प्रश्न नंबर सत्रह दिया है, संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी जिनका प्रयोग वह स्वयं या अपने अधिकारों के द्वारा करेगा। देखिए अनुच्छेद इक्यावन में है कि अनुच्छेद बावन में है कि अनुच्छेद तिरपन में है कि अनुच्छेद चौवन में है। देखिए आप सब सत्रह का ऑप्शन नंबर जो होगा सी सही होगा। अनुच्छेद तिरपन में संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी जिनका प्रयोग वह स्वयं या अपने अधिकारियों के द्वारा करेगा। तो सत्रह का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। अगला हम सब देखते हैं प्रश्न नंबर अठारह दिया है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत, के अनुच्छेद पचहत्तर के अंतर्गत, के अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत, के अनुच्छेद पचासी के अंतर्गत। देखिए अठारह का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। भारत के संविधान के अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है। तो अठारह का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा, इसे आप सब याद रखिएगा। अगला प्रश्न हम सब देखते हैं, प्रश्न नंबर उन्नीस दिया है, संविधान के किस अनुच्छेद में उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान किया गया है? बताइए अनुच्छेद बावन में कि अनुच्छेद तिरपन में कि अनुच्छेद तिरसठ में कि अनुच्छेद छिहत्तर में। देखिए उन्नीस का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। संविधान के अनुच्छेद तिरसठ में उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान किया गया है। भारत में राष्ट्रपति के बाद उपराष्ट्रपति का पद कार्यकारिणी में दूसरा सबसे बड़ा पद होता है। और देखिए भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा के अध्यक्ष के तौर पर विधायी कार्यों में भी हिस्सा लेता है। तो उन्नीस का ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही होगा। अगला प्रश्न हम सब देखते हैं, प्रश्न नंबर बीस दिया है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी हैं? अनुच्छेद तिहत्तर के अंतर्गत, के अनुच्छेद चौहत्तर के अंतर्गत, के अनुच्छेद पचहत्तर के अंतर्गत, के अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत। देखिए बीस का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर के अंतर्गत मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी हैं। तो बीस का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। तो दोस्तों आज का यह आखिरी प्रश्न था। यदि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और साथ ही दोस्तों यदि आप लोग सामान्य हिंदी का क्विज करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां से आप लोग सामान्य हिंदी का क्विज कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।